Hello friends, welcome to my channel. तो आज इस वीडियो में हम एक एग्ज़ाम डिस्कस करेंगे जो कि है labour inspector का। और ये जो एग्ज़ाम हुआ था, ये हुआ था 25/11/2018 को, जो कि ज़्यादा पुराना एग्ज़ाम नहीं है। और इसका जो पोस्ट कोड था वो था 689, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि जो ये एग्ज़ाम है, मैं आपको ये provisional answer key के हिसाब से आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि आपको बताऊं कि दो आंसर की आती है, एक प्रोविजनल आती है और एक फाइनल आती है। तो जो प्रोविजनल होती है ये तो एग्ज़ाम के दो तीन दिन बाद डाल देते हैं, जिसमें कि कुछ त्रुटियां होती हैं, तो आप उनके जो क्वेश्चन गलत होता है, मतलब त्रुटियों का मतलब ये है कि अगर किसी क्वेश्चन का इन्होंने अपने आंसर की में क्वेश्चन गलत दिया होता है तो आप उसके, उसके लिए अपील कर सकते हो। बाकी जो फाइनल आंसर की है वो रिटर्न के टाइम आती है, जो रिटर्न का रिज़ल्ट आता है स्क्रीनिंग टेस्ट के टाइम, तो उसमें होता है कि आप अपील नहीं कर सकते हो, लेकिन वो होता है कि वो इन्होंने मतलब काफ़ी देख परख के तैयार की होती है, प्रोफेशनल उन्हें तैयार करते हैं जो भी कि। और उसके बाद मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि मैं एग्ज़ाम इसलिए डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि नेक्स्ट मंथ या नेक्स्ट ईयर बोलो कि 2021 में 3/1/2021 को एक एग्ज़ाम है जो कि labour inspector का ही है, और उसका जो पोस्ट कोड है वो है 805, ठीक है। और ये जो एग्ज़ाम है मॉर्निंग सेशन में है और ऑल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में, जिनका है उन्हें मालूम होगा। तो बाकी इसके रोल नंबर भी आ गया, सेंटर भी अलॉट कर दिए हैं। तो इसीलिए मैं आपके, आपके साथ ये एग्ज़ाम डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि इससे आपको ये पता लग जाएगा कि लेबर लॉ से कितने क्वेश्चन आते हैं और कि क्या सिलेबस रहता है, कि किस कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। क्योंकि जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं उन, उन्हें नहीं ये चीज़ें मालूम होंगी, लेकिन जो पहले दे चुके हैं वो तो सभी सब कुछ जानते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं। बाकी मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि मैं इस एग्ज़ाम को दो वीडियोज़ में डिस्कस करूँगा, इसमें 100 क्वेश्चन डिस्कस करूँगा, बाकी जो बचेंगे उसे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो चलिए, मैंने आपका काफ़ी टाइम ख़राब कर लिया। तो आप, अगर आपको लगता है कि मैं स्लो बोलता तो आप वीडियो को आ, उसकी जो स्पीड बढ़ा के टू एक्स करके भी देख सकते हो। क्वेश्चन फर्स्ट, भारतीय संस्कृति की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है। तो जो भारतीय संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है, ऑप्शन ए राइट आंसर है, विभिन्नता में एकता। ऋग्वेद का सेकंड क्वेश्चन, ऋग्वेद काल के लोग इंद्र का आह्वान करते थे। तो जो इंद्र का आह्वान करते थे, ये इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, भौतिक सुविधाओं और विजय के लिए इंद्र का आह्वान करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बुद्ध का समकालीन था? तो जो बुद्ध का समकालीन था वो थे, वो था बिंबिसार, ऑप्शन ए। अगर आपको पता है कि बिंबिसार कौन से वंश से संबंधित था तो आप कमेंट करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस गुप्त शासक को विक्रमादित्य से जाना जाता था? तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, चंद्रगुप्त। अभी हाल ही में एग्ज़ाम हुए थे सितंबर में और अक्टूबर में, उनमें से किसी एक एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आया था। तो ऐसा नहीं है कि जो क्वेश्चन जो भी हम paper discuss कर रहे हैं ये सिर्फ labour inspector के लिए इंपॉर्टेंट है। HPSSC जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है उन सब एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है जिनमें जीके आती हैं, पर मैक्सिमम जीके तो सभी एग्ज़ाम में आती है, चाहे कम या ज़्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ कि उदयगिरी है, तो जो उदयगिरी है वो है उड़ीसा में, option A right answer. Next question, Harsh ने निम्न में से सभी लिखी हैं सिवाय, तो आपको बताना है कि रत्नावली भी हर्ष ने लिखी थी और नागानंद भी हर्ष ने लिखी थी और प्रियदर्शिका भी हर्ष ने लिखी थी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, क्योंकि कादम्बरी हर्षवर्धन ने नहीं लिखी थी, क्योंकि जो ये कादम्बरी थी ये बाणभट्ट के द्वारा लिखी थी। और जो बाणभट्ट है आप कमेंट करना कि वो किसके राज दरबारी थे, कवि थे। तो चलिए मैं ही आपको बता देता हूँ कि जो कादम बाणभट्ट थे उन्होंने कादम कादम्बरी लिखी थी और ये हर्ष के ही राज कवि थे या राज दरबारी थे। तो जो मैं आपको बताऊं कि इसने कादम्बरी के साथ एक और रचना की थी जो महत्वपूर्ण है, वो भी एग्जाम में पूछी जाती है, तो वो पूछी जाती है हर्षचरित्र, ठीक है। तो ये दो थी, ये बाणभट्ट ने करी थी, बाकी रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शिका ये भी, ये तीनों हर्ष ने करी थी। और ये क्वेश्चन भी अभी शायद स्टोर कीपर में या क्लर्क के एग्जाम में पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा चोल शासक मदुरई कोंडा से भी जाना जाता था? तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, परांतक प्रथम ही जाना जाता था मदुराई कोंडा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शहर फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित नहीं किया गया था? तो जो फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित नहीं किया गया था वो शहर था हिसार, जो कि पड़ता है हरियाणा में। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने गुलामों के निर्यात पर किसके द्वारा रोक लगाई गई? भारत से गुलामों के निर्यात पर किसके द्वारा रोक लगाई गई? तो जो नाइन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, क्योंकि इन्होंने कोई गुलामों के लिए, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो इन्होंने कुछ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम हमजनामा किस पर कृति है? तो जो हमजनामा कृति है वो है चित्रकला पर, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदुओं पर लगाए गए किस कर का शिवाजी ने विरोध किया था? तो जो हिंदुओं पर जो लगाए गए जजिया कर का शिवाजी ने विरोध किया था, क्योंकि ये जजिया कर ऐसा था, एक गैर मुस्लिम कर था कि जो मुस्लिमों को छोड़ के बाकी सबसे वसूला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नादिर शाह ने किस मुगल सम्राट को बंदी बनाया था? तो जो नादिर शाह ने बनाया था बंदी, वो बनाया था मोहम्मद शाह को, ऑप्शन ए राइट आंसर है। बाकी ये भी पूछा जाता है कि नादिर शाह ने कब भारत पर आक्रमण किया था, ये भी काफ़ी मोस्ट रिपोर्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। तो जो किया था वो किया था सत्रह सौ उनतालीस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के पश्चात सिखों का नेतृत्व किसने किया था? तो जो गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु जो हुई थी, इसके बाद जो किया था वो बंदा बहादुर ने नेतृत्व किया था सिखों का। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। और गुरु गोविंद सिंह जी दसवें गुरु थे सिखों के, और खालसा पंथ की भी इन्होंने स्थापना करी थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है कि जिस, किस क्षेत्र पर अंग्रेज़ों को प्रारंभ में दीवानी अधिकार नहीं मिले थे? अगर आपने मॉडर्न हिस्ट्री थोड़ा डीपली पढ़ी होगी तो आपको इस क्वेश्चन का थोड़ी सी डीपली ज़्यादा नहीं तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर मालूम होगा। तो इसका जो क्वेश्चन है वो ऑप्शन डी राइट आंसर है कि दक्षिण में उन्हें अधिकार नहीं मिले, दीवानी अधिकार नहीं मिले थे, बाकी बंगाल, बिहार, उड़ीसा में मिले थे। क्योंकि जो उस टाइम ये जो तीनों प्रांत थे ना, मतलब प्रांत थे, ये उस टाइम बंगाल के अंडर ही थे। क्योंकि उस टाइम बंगाल में बिहार भी आता था, उड़ीसा भी आता था, जो आज का क्षेत्र है ये सारा बंगाल में आता था और बांग्लादेश भी आता था। तो बाकी जो दक्षिण के यहाँ के तो इन्हें बंगाल के दीवानी अधिकार मिल गए थे, लेकिन दक्षिण के नहीं मिले थे। तो इसी के इसी वजह से इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो दक्षिण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस गवर्नर जनरल के अधीन बंगाल में संधाई स्थायी बंदोबस्त अस्तित्व में आया? तो जो स्थायी बंदोबस्त अस्तित्व में आया तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी, क्योंकि आपको पता है कि सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त शुरू किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। बाकी काफ़ी फैक्ट है, मैं आपके साथ सिर्फ एक एग्जाम डिस्कस कर रहा हूँ। अगर आप आ, हर क्वेश्चन के बारे में, वैसे तो मैं कोई ना कोई चीज़ आपको नई चीज़ बताता ही चलूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देवबंद आंदोलन निम्न में से किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो जो देवबंद आंदोलन है ये आता है पुनर्जागरणवादी श्रेणी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी ने एशियाई पंजीकरण अधिनियम का विरोध किस वर्ष किया था? तो जो गांधी जी ने एशियाई पंजीकरण अधिनियम का विद्रोह किया था वो किया था उन्नीस सौ छः में। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है, क्योंकि इन्होंने जो किया था ये इन्होंने अफ्रीका में किया था, थोड़ी कहाँ स्टोरी है इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1918 की अहमदाबाद श्रमिक हड़ताल की अगुवाई किसने की थी? तो इसका जो ऑप्शन सी राइट आंसर है वल्लभ भाई पटेल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतालीस में अखिल भारतीय राज्य जन सम्मेलन के अध्यक्ष कौन बने? तो इसका जो राइट आंसर है वो है option D Jawaharlal Nehru. Next question, Cripps mission के संबंध में यह कथन किसने कहा कि यह एक पोस्ट डेटेड चेक है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी महात्मा गांधी ने कहा था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुख्य रूप से बालू और बालू पत्थर से निर्मित चट्टानें कहलाती हैं। तो जो ये कहलाती है इसका ऑप्शन सी सही है, arenaceous, option C right answer. Next question है, माउंट फूजी किस प्रकार का ज्वालामुखी है? तो ये पूछा जा रहा है कि कैसा है कि ये सक्रिय ज्वालामुखी है कि विलुप्त हो चुका है, मृत है, कैसा है? तो ऑप्शन बाई का जो ये सक्रिय ज्वालामुखी है। तो आप कमेंट करके बताइए कि ये ज्वालामुखी कौन से देश में है, या फिर महाद्वीप ही बता दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वातावरण में आयतन के अनुसार सर्वाधिक प्रधानता वाली निष्क्रिय गैस है। तो इसका जो ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन ए है आर्गन, ठीक है, आर्गन राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वातावरणीय दाब को मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है। तो ये तो सभी को मालूम होगा कि कौन सा है, तो option B barometer. Next question, समुद्र तट तट के साथ आमतौर पर किस प्रकार का कोहरा उत्पन्न होता है? तो जो 25 का क्वेश्चन राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी अभिवहन कोहरा। तो इसका एडवेक्शन फोग बोला जाता है इंग्लिश में, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उष्णकटिबंधीय के पूर्णतः बाहर स्थित निम्न में से कौन सा महाद्वीप एकमात्र बसा हुआ महाद्वीप है? तो जो उष्णकटिबंधीय के पूर्णतः बाहर स्थित जो महाद्वीप है, एकमात्र बसा हुआ महाद्वीप है, वो है ऑप्शन बी यूरोप है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, क्योंकि एशिया, दक्षिण एशिया भी जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पड़ता है और अफ्रीका तो पड़ता ही है, क्योंकि यहीं से ब्राज़ील देश से विषुवत रेखा भी गुजरती है और कर्क रेखा भी गुजरती है। और दक्षिण अमेरिका, तो दक्षिण अमेरिका उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आता है, लेकिन जो उत्तरी अमेरिका है वो नहीं आता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर होगा यूरोप। अगर आपको वर्ल्ड मैप का पता है, थोड़ा बहुत आपको नॉलेज है, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर आसानी से दे सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके दौरान सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी विपरीत स्थिति में होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन बी, जो ये पूर्णिमा को विपरीत स्थिति में होते हैं, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पोषण स्तर से दूसरे तक ऊर्जा का प्रभाव कहलाता है। तो जो इसका जो क्वेश्चन है वो खाद्य श्रृंखला, तो ऑप्शन फूड चेन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न की अत्यधिक मात्रा वाले स्थानों में कोहरा एक सामान्य प्रदूषक है। तो जो इसका जो राइट आंसर है option A sulphur dioxide. Next question, कौन सा विश्व का सघन जनसंख्या का सर्वाधिक व्यापक क्षेत्र है? तो जो थर्टी का जो ऑप्शन पूर्व एशिया, जो पूर्व एशिया है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतलब सघन जनसंख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वान गोलू झील स्थित है। तो ये जो स्थित है ये टर्की में स्थित है। अगर आपने वर्ल्ड की झीलें पढ़ी हैं तो जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो पढ़ लो, सफिशिएंट होती हैं एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी भारतीय भौतिक विशेषता गोंडवाना लैंड की अवशेष मानी जाती है? तो जो इसका जो राइट आंसर है दक्षिण का पठार, तो थर्टी टू का ऑप्शन सी सही है, क्योंकि गोंडवाना लैंड से ही टूट के अलग हुआ है और उत्तर उत्तर पश्चिम की ओर, उत्तर उत्तर पूरब की ओर बढ़ रहा है, तो अभी भी मतलब धीरे धीरे बढ़ रहा है, ऐसा मतलब माना जाता है। तो इसका जो दक्षिण पठार है यही गोंडवाना लैंड से टूट के उत्तर पूरब की ओर बढ़ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट आबू एक छोटी पहाड़ी खंड निम्न के द्वारा अरावली पर्वत से पृथक होती है। तो जो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी बनास की बनास की घाटी से, ऑप्शन डी राइट आंसर। ऊपरी गोदावरी घाटी के उत्तर में स्थित पर्वत महल माला कहलाती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है अजंता पर्वतमाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राह्मणी नदी अपने ऊपरी विस्तार में जानी जाती है। तो जो थर्टी फाइव का है वो राइट आंसर है दक्षिण कोयल के नाम से जानी जाती है, option C right answer. Next question, कि भारतीय परंपरा के अनुसार निम्न में से कौन सी ऋतु कौन सी प्रथम ऋतु है? तो जो बसंत है वही प्रथम ऋतु है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर पश्चिम भारत से मानसून लौटना प्रारंभ करता है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी सितंबर में, ठीक है, क्योंकि जुलाई अगस्त में तो बारिश होती रहती है, तो सितंबर में लौटना है प्रारंभ कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल मिट्टी में निम्न में लाल मिट्टी में कमी होती है, तो जो थर्टी एट का क्वेश्चन है ऑप्शन डी, यह सभी की होती है, नाइट्रोजन की, फास्फोरस की और लाइम की, तो जो इसका ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से राज्य में मरुस्थलीय वनस्पति का प्राधान्य है? तो इसका तो सभी को मालूम होगा कि जो है राजस्थान में ही है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है, क्योंकि रेगिस्तान रेगिस्तान और मरुस्थल यहीं पाया जाता है राजस्थान में सबसे ज़्यादा रेगिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में प्रति व्यक्ति मछली का उपभोग अधिकतम है? तो यह प्रति व्यक्ति पूछा जा रहा है, तो जो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए केरल में। बाकी अगर प्रति व्यक्ति ना पूछा जाए तो पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है मछली का, ठीक है, लेकिन यहाँ पे राइट आंसर ए है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन, तवा तवा सिंचाई परियोजना स्थित है, तो इसका जो फोर्टी वन का जो आंसर ए है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लीची के उत्पादन में निम्न में से कौन सा राज्य अग्र है? तो जो लीची में बिहार सबसे अलग है, सबसे अग्र है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीफोन केबल निर्मित होती है, तो जो टेलीफोन केबल निर्मित होती है वो होती है रूप नारायणपुर में, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी रिफाइनरी गुजरात के तेल क्षेत्रों से प्राप्त करके कच्चा तेल, कच्चे तेल को रिफाइनरी करती है? तो ये बताना है कि कौन सी है, तो एक कोयली है, ऑप्शन ए राइट आंसर है, ठीक है। जो डिगबोई है ये असम में है और हल्दिया पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अंतस्थलीय राज्यों में सर्वाधिक शहरीकृत राज्य है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी पंजाब। बाकी अगर आपको लगता है कि इसका कोई और आंसर है, क्योंकि पंजाब होगा, पंजाब को देख के ऐसा लगता है कि वहाँ पे ज़्यादा मतलब ग्रामीण कल्चर है, लेकिन ऐसा नहीं है, लेकिन पंजाब इसका राइट आंसर है। बाकी अगर फिर भी किसी को डाउट हो तो कमेंट कर सकता है, क्योंकि provisional answer key में इसका यही आंसर दिया है, क्योंकि उत्तर प्रदेश काफ़ी बड़ा है और यहाँ पे ग्रामीण ज़्यादा है और राजस्थान में भी ज़्यादा है, और बाकी हरियाणा और पंजाब में कन्फ्यूजन है, तो पंजाब भी इसका राइट आंसर है, मतलब नाइन्टी परसेंट चांसेस पंजाब के ही हैं, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार के संसदीय स्वरूप में राज्य की वास्तविक शक्तियाँ किसमें निहित होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी प्रधानमंत्री में। जो वास्तविक शक्तियाँ होती हैं वो प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में शामिल नहीं है? तो राज्य के नीति निर्देशक राज्यों में जो शामिल नहीं है वो है सूचना का अधिकार, ऑप्शन डी राइट आंसर है।
क्योंकि मद्य निषेध और कार्य का अधिकार, समान कार्य के समान वेतन, ये सब नीति निर्देश सिद्धांतों के अंतर्गत ही आते हैं, लेकिन जो राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट है ये नहीं आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उपराष्ट्रपति को कौन चुनते हैं? तो जो 48 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, संसद सदस्यों से निर्मित एक निर्वाचक मंडल, क्योंकि इसमें जो संसद के सदस्य हैं लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य ही भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र एवं राज्यों के बीच विवादों के निर्णय की उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसके अधीन आती है? तो जो 49 का ऑप्शन सी राइट आंसर है, मूल क्षेत्राधिकार है कि जो जो इनके बीच विवाद होता है केंद्र और राज्यों को लेके, उनको निपटाने के लिए जो उच्चतम जो सुप्रीम कोर्ट है, जो उसको शक्ति है वो उसकी मूल शक्ति है कि उसका मूल अधिकार है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश किसके अनुमोदन के अधीन होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है राज्य विधानमंडल के अधीन, क्योंकि जिस तरह केंद्र में होता है उसी तरह राज्य में भी होता है, राज्य स्तर पे भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में लोक स्वास्थ्य और स्वच्छता का विषय शामिल किया गया है। तो जो 51 का वो राइट आंसर है राज्य सूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस शहरी स्थानीय स्वशासन इकाई का संवैधानिक आधार नहीं है? तो 52 का ऑप्शन डी राइट आंसर है कि इनमें से कोई नहीं, नगर निगम, नगर परिषद और नगर पंचायत। तो क्योंकि यहाँ शहरी स्थानीय स्वशासन की बात हो रही है तो कि नगर निगम है वो भी शहर इस, इसी शहरी शहरी स्थानीय स्वशासन के अंतर्गत होता है, नगर नगर परिषद भी और नगर पंचायत भी। तो इसमें से जो राइट आंसर है ऑप्शन डी कि इनमें से कोई नहीं, ठीक है। अगर यहाँ पे शहरी ना हो के ग्रामीण स्थानीय स्वशासन होता तो तो इसका आंसर कुछ और होना था। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वित्त आयोग का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन होता है? तो जो भारत के होता है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन होता है वित्त आयोग का गठन? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है, फिफ्टी थ्री का option A right answer. Next question है, भारतीय संविधान सभा ने कार्य करना प्रारंभ किया था। तो जो संविधान सभा ने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था वो कर दिया था उन्नी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस से। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सं, किस संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए हैं? तो ये किया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किए गए हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के द्वितीय विधिक अधिकारी के रूप में कौन से जाने जाते हैं? तो आपको पता है कि जो द्वितीय के के उस रूप में जाने जाते हैं वो भारत के सॉलिसिटर जन, जनरल जाने जाते हैं। और अगर आपको पता है कि प्रथम के प्रथम विधि अधिकारी के रूप में कौन जाने जाते हैं तो आप ज़रूर कमेंट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति द्वारा अंग्ल भारतीय समुदाय के कितने सदस्यों को लोकसभा के लिए मनोनीत किया जाता है? तो जो जो ये किया जाता है एंग्लो इंडियन बोला जाता है जिन्हें, तो वो किया जाता है दो, ठीक है। और आप कमेंट करें कि राज्यसभा के लिए कितने आ, कितने किया जाता है। बाकी मैं इन क्वेश्चनों के आंसर आपको कमेंट में दे दूंगा। बाकी अगर आपको भी मालूम है तो आप कमेंट करना, क्योंकि राज्यसभा के लिए बारह किए जाते हैं और लोकसभा के लिए दो किए जाते हैं, एंग्लो इंडियन चुने जाते हैं।
लोकसभा का सभापति इससे पदनामित होता है। तो जो लोकसभा का जो सभापति होता है इस नाम से प, होता है, तो उसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी, 58 का जो ऑप्शन बी राइट आंसर है द स्पीकर, क्योंकि जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है या सभापति होता है उसे स्पीकर बोला जाता है, लोकसभा स्पीकर। और वर्तमान में कौन है, तो अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट करना। भारत की राजकीय भाषा से संबंधित प्रावधान संशोधित किए जा सकते हैं। तो भारत 59 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी की कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा जो कि राजकीय भाषा से संबंधित जो प्रावधान है वो संशोधित किए जा सकते हैं। कि जो भी प्रावधान किया है राजकीय भाषा के लिए संविधान में, उनमें संशोधन किया जाता है, किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर निम्न में से किस किस उच्च न्यायालय का क्षेत्र क्षेत्राधिकार है। तो ये जो एग्ज़ाम है ये भी जो हाल ही में एग्ज़ाम हुआ है क्लर्क का 803 पोस्ट कोड या शायद जे ओ I T जो अकाउंट का था, उन दोनों में से एक एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी कोलकाता। ठीक है, तो 60 का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो जो किया जाता है सी एस ओ द्वारा किया जाता है, सेंट्रल स्टेट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रोलिंग प्लान किस वर्ष प्रचलन में आया था? तो जो भारत में रोलिंग प्लान प्रचलन में आया था इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी 1978 और 79 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2000 के अनु के अनुसार किस राज्य में सबसे कम साक्षरता दर है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी होगा, क्योंकि जो है वो बिहार में है तो इन्होंने बिहार ऑप्शन में नहीं दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत निर्माण प्लान किसके विकास से संबंधित है? तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है ग्रामीण आधारभूत संरचना से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में गरीबी स्तर किस आधार पर आकलित किया जाता है? तो जो भारत में गरीबी आकलित किया जाता है गरीबी स्तर वो किया जाता है घरेलू औसत पे, तो जो इसका सॉरी माफ़ करना घरेलू उपभोक्ता व्यय पे। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है हाउस होल्ड कंज्यूमर एक्सपेंडिचर। ठीक है, उपभोगिक खर्च पे जो भी घरेलू खर्च होते हैं उसी पे जो है भारत की गरीबी स्तर का आधार आकलित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में हरित क्रांति निम्न में से किसके प्रयासों का परिणाम था? तो जो ये थी ये थी डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगर आपको पता है कि हरित क्रांति जो हुई थी इसमें कौन सी दो फसलें प्रमुख थी, अगर पता है तो ज़रूर कमेंट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र में प्रथम हैवी इलेक्ट्रिकल उपकरण निर्माण प्लांट स्थापित किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर है दुर्गापुर में। ये क्वेश्चन स्टोर कीपर के एग्जाम में भी आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरोपियन संघ ने निम्न में से किसे सामान्यतः मुद्रा के रूप में अपनाया है? तो जो ये अपनाया है इसका जो ऑप्शन डी सही है, क्योंकि जो अपनाया है वो यूरो के रूप में अपनाया है, तो जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कौन सा बैंक केंद्रीय बैंक का कर्तव्य पालन का कार्य करता है? तो जो 69 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन जी, यही है reserve bank of India. Next question, निम्न में से कौन सा राजस्व खाता भारत सरकार का व्यय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मद है? तो जो ये है वो है सब्सिडी। तो जो इसका जो राइट आंसर है, माफ़ करना, इसका जो राइट आंसर है वो है इंटरेस्ट पेमेंट, जो ब्याज भुगतान करते हैं कि जो भी सरकार कर्ज लेती है जो उस पर ब्याज देता है वही एक कि उस सरकार का व्यय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मद है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है ब्याज भुगतान। ठीक है, किसे अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों में तीसरा स्तंभ माना जाता है? तो जो सेवेंटी वन का राइट आंसर है ऑप्शन सी कि वर्ल्ड वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को ही तीसरा स्तंभ माना जाता है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, साख पत्र तैयार किया जाता है? तो जो सेवेंटी टू का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी राइट आंसर कि निर्यातक और आयातक दोनों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग निर्माण के लिए आवश्यक होता है? तो जो मांग निर्माण के लिए आवश्यक होता है वो होता है कीमत। ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर है, प्राइस ही मांग निर्माण के लिए आवश्यक होता है, इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में अपूर्ण बाजार किसमें प्रतिबंधित होता है? तो जो सेवेंटी फोर का है वो राइट है ऑप्शन डी की कीमत दृढ़ता, साधन अगतिशीलता और विशेषज्ञता में कमी। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है कि इन सभी में प्रतिबिंबित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार के लिए शुद्ध आरबीआई साख में वृद्धि प्रदर्शित करती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन है मुद्रा घाटा। ठीक है, मोनेटाइज्ड डिफिसिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कर पंचायत द्वारा उगाया जाता है? कि उगाया जाता है पंचायत द्वारा कौन सा कर के लिया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है कि विक्रय कर नहीं लिया जाता है और ना ही कस्टम शुल्क और ना ही भू राजस्व। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ये सिर्फ जो मतलब स्थानीय मेले वगैरह होते हैं वही कर पंचायत वसूलती है, इसके अलावा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, औद्योगिक औद्योगिक उत्पादन सूचकांक में किस क्षेत्र को अधिकतम महत्व दिया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए बी निर्माण को, मैन्युफैक्चरिंग को। ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खदानों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य इस वर्ष इस वर्ष प्रारंभ किया गया था। तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी 1964 में। आईएमएफ से निधि लेने वाला पहला देश निम्न में से कौन सा था? तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी फ्रांस। ठीक है, जिसे बोला है integrated minority fund. Next question, IRDA संबंधित है। तो ये जो संबंधित है ये क्वेश्चन स्टोर कीपर के एग्जाम में पूछा गया था। तो जो ये इसका जो राइट आंसर है वो तो ऑप्शन में नहीं दे रखा है क्योंकि ये संबंधित है बीमा क्षेत्र से। तो ऑप्शन इसका जो डी सही है, इनमें से कोई नहीं। और उसमें मतलब क्वेश्चन में काफ़ी क्वेश्चन में I R D A I B लिखा होता है आगे, आ, बाकी काफ़ी जगह I R D A लिखा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइकिल के पहिए में होती है, तो जो साइकिल के पहिए में होती है वो इसमें होती है घूर्णन और स्थानांतरीय दोनों ही गति होती है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक पत्थर पृथ्वी की सतह के समांतर फेंका जाता तो इसका प्रक्षेप पथ होगा, तो इसका जो होगा ए पैराबोला, पैराबोला होगा, तो परवलय इसका राइट आंसर है, option A right answer. Next question, उत्तल लेंस को इससे भी जाना जाता है, तो उत्तल लेंस को जो इससे भी जाना जाता है ये भी हाल ही के कुछ एग्जाम में एक दो बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो इसका जो राइट आंसर है अभिसारी लेंस के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरणें की डैश में वृद्धि के साथ इसकी भेदन क्षमता में वृद्धि होती है, तो इसका जो राइट आंसर है आवृत्ति के साथ, तो फ्रीक्वेंसी इसका राइट आंसर है आवृत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश द्रव ईंधन रॉकेट में ईंधन होता है, तो परिष्कृत परिष्कृत रिफाइंड केरोसिन होता है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो जो द्रव ईंधन रॉकेट में होता है वो परिष्कृत केरोसिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य और तारों द्वारा प्राप्त ऊर्जा कहलाती है, तो सूर्य और तारों द्वारा जो प्राप्त ऊर्जा वो कहलाती है तारकीय ऊर्जा, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोटोग्राफिक फिल्म में इसकी परत चढ़ी होती है, तो जो चढ़ी होती है सिल्वर ब्रोमाइड की चढ़ी होती है। अब तो खैर बहुत कम यूज़ होता है इसका, पहले कुछ टाइम पहले बहुत ज़्यादा होता है सिल्वर ब्रोमाइड का यूज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा आतिशबाजी में हरा रंग देता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B barium chloride. Baking soda है, तो ये तो इनका मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन है आयोग का, तो इसका जो आप कमेंट कर सकते हो क्योंकि मैंने भी बहुत बार डिस्कस किया है क्वेश्चन, तो बाकी आप कमेंट करके बताना कि इसका आंसर क्या है। रेयोन निर्माण के लिए प्रयुक्त कच्चा पदार्थ है, बाकी मैं बता दूं कि अगर फ्रेशर है कोई तो इसका जो राइट आंसर है वो सोडियम बाइकार्बोनेट, और बेकिंग और बाइकार्बोनेट से याद रखना है कि सोडियम का बाइकार्बोनेट। अगर पूछा जाए कि धोने वाला सोडा तो वो होता है सोडियम कार्बोनेट, बाकी अगर बेकिंग सोडे की बात की जाए तो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। रेयोन निर्माण के लिए प्रयुक्त कच्चा पदार्थ कौन सा है, तो इसका जो ऑप्शन डी राइट आंसर है प्लास्टिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कौन सा कीट अपने विकास के दौरान कायांतरित नहीं दर्शाता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सिल्वर फिश। एपीकल्चर किससे संबंधित है, तो जो एपीकल्चर है वो मधुमक्खी से संबंधित है। तो इसके लिए मैं आपको ट्रिक बता दूं कि एपीकल्चर की आपने एपी तो पी होगी तो उसका जो मतलब जो टेस्ट होता है वो एक तरह मतलब शहद की तरह ही होता है। तो काफ़ी बार पूछ लिया जाता है कि एपीकल्चर किससे संबंधित है, तो काफ़ी जगह मधुमक्खी लिखा होता है और काफ़ी जगह शहद भी लिखा होता है। तो इसका जो ऑप्शन ए राइट आंसर है, और मैंने आपको ट्रिक भी बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांपों में विष ग्रंथि स्थित होती है, तो अगर आपने डिस्कवरी वगैरह देखा होगा तो उसमें बताते हैं कि जो सांप के मतलब क्लोज़अप लेते हैं कई बार, तो उसमें जो सांप के मतलब जो दांत दिखते हैं वो ऊपर दिखता है और वो विष ग्रंथि होती है वो भी वहीं पाई जाती है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, ऊपरी जबड़े पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे आपातकालीन हार्मोन से भी जाना जाता है? तो जो एड्रीनिल है, जिसे अधिवृक्क ग्रंथि बोला जाता है हिंदी में, अधिवृक्क, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर है, एड्रीनल ग्रंथि को ही आपातकालीन हार्मोन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरितगृह प्रभाव किसके द्वारा होता है? तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है कार्बन डाइऑक्साइड। और हरितगृह गैस को लेके काफ़ी ज़्यादा अब भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो हाल ही में एग्जाम हो रहे हैं HPSSC के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बॉलीवुड व्यक्ति को स्मिता पाटिल, तो यहाँ से करंट अफेयर शुरू हो गए हैं, ये तो हम डिस्कस नहीं करेंगे। बाकी जो इसके बाद जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। बाकी अगर फिर भी आपको देखने हैं तो मैं स्लाइड अप कर देता हूँ। बाकी अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आया कि मतलब अच्छा रिस्पॉन्स आया कि अगर आपने शुरू से एंड तक देखा है वीडियो को, तो मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा कि जो भी क्वेश्चन बनते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही।